नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका कृषि जानकार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त kapil dhakad. किसान साथियों, हमने एक पोल डाला था, उसमें आपसे पूछा गया था कि कितने किसान मित्र जो हैं खरपतवार नाशक के ऊपर वीडियो देखना चाहेंगे, तो आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया था। तो किसान मित्रों, किसान जो है लहसुन के अंदर खरपतवार से, लहसुन की बात नहीं हो रही, सभी फसलों के अंदर खरपतवार से सबसे ज़्यादा परेशान है। मतलब जो अनवांटेड पौधे हैं, जो हम नहीं चाहते हैं हमारी फसल के बीच में उग कर आ जाते हैं, वो बड़ी समस्या है। और इस समय पर आपने देखा होगा लहसुन की फसल में मजदूर काफ़ी महंगे मिल रहे हैं, मतलब लागत किसान की बढ़ती जा रही है और खरपतवार बहुत ज़्यादा है। तो ऐसी कंडीशन में कौन से खरपतवार नाशक का प्रयोग करना चाहिए, वो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। उससे पहले मेरा पर्सनल ओपिनियन आप जान लें। किसान मित्र ये भी पूछ रहे थे कि खरपतवार नाशक का प्रयोग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मेरे पास कुछ कॉल भी आए थे और पूछा, तो मैंने उनको ये कहा कि अगर आपके खेत में खरपतवार ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, मजदूरों से आप निकलवा नहीं सकते और आपकी ज़रूरत बन गई है, तभी आप खरपतवार नाशक का प्रयोग करें, अन्यथा आप खरपतवार नाशक की अपेक्षाकृत आप मजदूरों से जो आपके खरपतवार हैं वो निकलवा सकते हैं। तो होता क्या है किसान मित्रों, कोई भी खरपतवार नाशक जब भी हम स्प्रे करते हैं तो वो सभी फसलों पर गिरता है। वो सिलेक्टिव होता तो है, होता है सिलेक्टिव और नॉन सिलेक्टिव। नॉन सिलेक्टिव में आपने मीरा इकोत्तर देखा होगा। और जो सेलेक्टिव हर्बिसाइड्स हैं वो क्या काम करते हैं कि जो खरपतवार है उनको ढूंढ के मार देते हैं, उनके ऊपर गिरते हैं मार देते हैं। पर जो हमारी फसल है उसके ऊपर भी एक थोड़ा सा नेगेटिव इफेक्ट होता ही होता है। जो फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है वो कुछ समय के लिए बाध्य हो जाती है, मतलब रुक जाती हैं। वो रुक जाने के बाद में कुछ असर तो होता है, पर आप कोशिश करें कि अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तभी आप खरपतवार नाशक का प्रयोग करें। अब किसान मित्रों, इस वीडियो में मैं, मैं कुछ मेन मेन जो हर्बिसाइड्स हैं उनका ही बताने वाला हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। और आप सेम टेक्निकल वाले अगर आपको मार्केट में कोई प्रोडक्ट मिलते हैं तो आप वो भी उपयोग कर सकते हैं। तो मैं जो आपको प्रोडक्ट है जो मार्केट में सबसे पहले आया था और अभी तक उसका जो असर है बरकरार है, महंगा है पर काफ़ी अच्छा है, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। मैं सबसे पहले आपको चौड़ी और संकरी पत्ती के लिए दोनों कॉम्बिनेशन कौन से हैं एक ही herbicide में वो बताऊंगा, और उसके बाद मैं संकरी पत्ती के लिए अलग और चौड़ी पत्ती के लिए अलग बताने वाला हूँ। उसमें आप जो आ, हमारे क्षेत्र में गुल्ली डंडा या हियार पुस्सा जिसे बोला जाता है, उसका भी आप पाउच जो आता है वो आप डाल सकते हैं। चलिए किसान मित्रों, शुरुआत करते हैं।
तो चलिए किसान मित्रों, शुरुआत करते हैं। चौड़ी पत्ती और संकरी पत्ती के लिए दोनों ही कंबाइन जो खरपतवार नाशक आता है उससे आपको दोनों अलग-अलग लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपके सामने है अडामा कंपनी का डेकल। ये एक प्रकार का सिलेक्टिव herbicide है किसान मित्रों, जो लहसुन और प्याज के लिए रिकमेंड किया गया है। आप दोनों ही फसलों में इसका उपयोग कर सकते हैं। बात करें इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट या फिर इसके टेक्निकल की, तो यह है प्रोपिकिंजाफॉप पाँच प्रतिशत प्लस ऑक्सीफ्लोरोफेन बारह दशमलव बारह प्रतिशत, और ये इसी फॉर्मुलेशन में आता है किसान मित्रों, और बहुत ही अच्छा खरपतवार नाशक है।
किसान मित्रों, अब इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो इसमें दो प्रकार के मोड ऑफ एक्शन हैं। पहला है बायोसिंथेसिस, लिपिड बायोसिंथेसिस, और दूसरा है इसके अंदर जो सेल मेम्ब्रेन डिस्ट्रप्शन है, दोनों प्रकार से कार्य करता है। दो मोड ऑफ एक्शन है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं।
किसान मित्रों, बात कर लेते हैं इसके डोज की। तो हम इसका लहसुन में प्रयोग करने वाले हैं। लहसुन अभी इनिशियल स्टेज पे है, छोटी है, तो आप इसको एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से प्रयोग करना है, मतलब 100 एम एल प्रति 100 लीटर पानी में मिलाकर इसका उपयोग आपको करना है। एक टैंक जो 500 लीटर वाला होता है उसमें आपको आधा लीटर डेकल उपयोग करना है किसान मित्रों। चाहे वो आपको कितनी भी जगह में है, पानी का प्रयोग आपको ज़्यादा करना है। उससे क्या होता है कि हमारी फसल के ऊपर दाग नहीं आएंगे और हमारी जो फसल है उसके उसकी जो चाल है वो नहीं रुकेगी। बहुत अच्छा टेक्निकल है, आप लहसुन के ऊपर उपयोग कर सकते हैं और हमारे क्षेत्र में चलता भी और बहुत अच्छे से चलता है। इसके अलावा किसान मित्रों, मैं आपको इस वीडियो के अंत में अगर इसका ज़्यादा असर होता है तो एक दवाई बताऊंगा, उसका साथ में अगर आप प्रयोग करते हैं स्प्रे करने के बाद तो जो आपकी जो चाल रुकी है, आपकी लहसुन में जो असर हुआ है वो थोड़ा कम हो जाएगा। तो अडामा कंपनी का डेकल आपको हर जगह पर मिल जाएगा। ये चौड़ी पत्ती और संकरी पत्ती के दोनों ही खरपतवार जो होते हैं उनके ऊपर कार्य करता है। बहुत अच्छा टेक्निकल है किसान मित्रों, आप ज़रूर इसका प्रयोग करें। आपको इसका जो प्रयोग है, आपको सिंगल प्रयोग करना है, अकेले इसका प्रयोग करना है। इसके साथ में आपको कोई भी पाउच, कोई भी चीज़ मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब किसान मित्रों, चौड़ी पत्ती का जो अलग खरपतवार नाशक है जो चौड़ी पत्ती के ऊपर ही कार्य करेगा उसकी हम बात करते हैं। तो ये है, ये बहुत ही फेमस है, बहुत सारे जो किसान मित्र हैं इसका उपयोग भी करते हैं। सेम टेक्निकल वाली बहुत सारी दवाइयाँ मार्केट में उपलब्ध हैं, पर ये बहुत ज़्यादा फेमस है, डव कंपनी का Goal. और इसके टेक्निकल की हम बात करें तो इसमें आता है ऑक्सीफ्लोरोफेन तेईस दशमलव पाँच प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आता है किसान मित्रों, बहुत अच्छा है। सेम टेक्निकल वाले जैसे कि अडामा कंपनी में गोलीगॉन के नाम से आता है। इसके अलावा बहुत सारी कंपनियां हैं जो सेम टेक्निकल वाली दवाइयाँ बनाती हैं। ये चौड़ी पत्ती के जितने भी खरपतवार नाश खरपतवार हैं सभी पर कार्य करता है और बहुत अच्छे से कार्य करता है। अब किसान मित्रों, इसके डोज की बात कर लेते हैं। दो डोज इसका है आठ से दस एम एल प्रति टंकी, मतलब बीस लीटर वाला जो पानी है बीस लीटर में आपको आठ से दस एम एल डालना है। अगर आप सौ एम एल की बात करें तो ये सौ एम एल जो बॉटल है आपको इसको दो सौ से दो सौ बीस लीटर पानी में डालकर उपयोग करनी है। किसान मित्रों, खेत में अच्छे से नमी रखें, खेत में नमी रहेगी तभी अच्छे से ये कार्य करेगा। बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। सेम टेक्निकल वाला अगर कोई और भी दवाई मिले तो वो भी यही काम करती है, उसका डोज भी इतना ही रहता है, आप वो भी उपयोग कर सकते हैं। किसान मित्रों, अब घास प्रजाति के जो खरपतवार बचे हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं। आप ऑक्सीफ्लोरोपेन डालेंगे, उसके साथ में जो वो चौड़ी पत्ती के ऊपर कार्य करेगा, और संकरी पत्ती के लिए जो हमारे क्षेत्रों में गुल्ली डंडा, जिसे हम मालवी भाषा में हियार पूसा भी बोला जाता है, इसके अलावा जो जंगली जई जो आप देख रहे हैं,
ये बहुत बड़ी समस्या है, बहुत आसानी से मरते नहीं हैं। तो इसके लिए भी आप देख सकते हैं क्लोडीनाफॉप प्रोपालगिर पंद्रह प्रतिशत डब्ल्यू बी के नाम से एक टेक्निकल आता है, जिसका प्रयोग अगर आप करेंगे तो घास प्रजाति के जो खरपतवार हैं उनके ऊपर ये अच्छे से कार्य करेगा। अभी जो आप आपके सामने देख रहे हैं ये इंडोसिस कंपनी का टोपो टॉप के नाम से आता है किसान मित्रों। इसके अंदर आठ पाउच आते हैं। आठ पाउच का जो वजन है वो 160 ग्राम है। एक पाउच में जो वजन है वो 20 ग्राम है। बात करें इसके डोज की तो 20 लीटर वाले जो पानी की टंकी है उसके अंदर एक पाउच डलता है। इसके अलावा किसान मित्रों अलग अलग कंपनियां ऐसे बनाती हैं, जैसे कि बायर में लूसीफर के नाम से आता है, यूपीएल में झटका के नाम से आता है, क्रिस्टल में अवतार के नाम से आता है, और जो नागार्जुना में उसमें पॉइंट के नाम से आता है। अलग अलग चीज़ें अलग अलग मार्केट में उपलब्ध हैं, आपको जो समय से मिल जाए आप उपयोग कर सकते हैं। तो
किसान मित्रों एक और चीज़, लहसुन बहुत ये कह सकते हैं कि बहुत खर्चे वाली फसल है। अगर खरपतवार नाशक का प्रयोग कम ज़्यादा हो जाए तो समस्या आ जाती है और दाग आ जाता है तब भी समस्या आ जाती है। जब भी आप खरपतवार नाशक का प्रयोग करें तब उसके साथ में एक, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है, आप अपने विवेक के हिसाब से आपकी जो चीज़ें हैं वो प्लस माइनस कर सकते हैं। आपको लगता है नहीं डालना है तो आप ना डालें, आपको लगता है कि डालना है तो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है ओमेक्स कंपनी का बायो ट्वेंटी। बात करें इसके टेक्निकल की तो इसमें एन पी के होता है, ये होता है तेरह दशमलव चार जीरो प्रतिशत नाइट्रोजन, फास्फोरस तेरह दशमलव चार प्रतिशत, पोटास इसमें तेरह दशमलव चार प्रतिशत। अगर आप एन इस बायो ट्वेंटी को किसी भी Herbicide के साथ में डाल रहे हैं, मैं लहसुन की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी Herbicide के साथ में डालेंगे तो आपकी जो फसल है उसके ऊपर कोई भी नेगेटिव असर, मतलब जो एक झटका सा लगता है वो नहीं होगा। आप इसका प्रयोग खरपतवार नाशक डालने के दो दिन बाद, चार दिन बाद भी कर सकते हैं। ये आपकी फसल को तुरंत एनर्जी देगा और बहुत जो वापस से खरपतवार नाशक से जो झटका लगा है वो सहन करने की क्षमता देगा और आपकी जो फसल की जो ग्रोथ है वो नॉर्मल हो जाएगी। तो आप इसका या तो साथ में प्रयोग करें या आप स्प्रे करने के तीन दिन बाद या चार दिन बाद आप प्रयोग कर सकते हैं। ये मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है, अगर आप चाहते हैं, अगर आपको लगता है तो आप प्रयोग कर सकते हैं। ओमेक्स कंपनी का बायो ट्वेंटी ये दो सौ पचास एम एल में आता है किसान मित्रों, दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से इसका डोज है। आप अपने विवेक के हिसाब से प्लस माइनस कर सकते हैं, डेढ़ से दो एम एल आप प्रति लीटर डाल सकते हैं।
तो किसान मित्रों कोई भी Herbicide उपयोग करने करते समय खेत में पर्याप्त नमी होना चाहिए, तो लहसुन में भी वो चीज़ लागू होती है। खेत में पर्याप्त नमी रखें, नमी ना हो तो स्प्रे ना करें, अच्छे से नमी होने के बाद ही स्प्रे करें। और खेत में जो पानी है, जब भी आप स्प्रे करें तो ज़्यादा पानी का प्रयोग करें, कम पानी के अंदर दवाई स्प्रे ना करें। और अपने विवेक के हिसाब से डोज किसी भी दवाई का प्लस माइनस ना करें, क्योंकि ये खरपतवार नाशक है, नॉर्मल कोई इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड नहीं है कि नुकसान नहीं होगा। अगर डोज आप अपने हिसाब से प्लस माइनस करेंगे।